आज और एक महाराष्ट्रियन डिश जो स्पेशली हमारे विदर्भ में बनती है वो देखेंगे, Moong Daliche Vade, जिसे हम पालक वड़ा भी कहते हैं। हमारे विदर्भ में हर छोटे से बड़े होटल से लेके हर कैंटीन में, स्कूल कॉलेजेस के बाहर, रेलवे स्टेशन के बाहर, हर जगह पर आपको ये वड़े बनते हुए दिखेंगे। बहुत ही टेस्टी होते हैं वड़े। इसके साथ एक स्पेशल Pudina Chutney देते हैं, वो रेसिपी भी दिखाऊंगा आपको। या इसे तर्री और कढ़ी के साथ भी खाते हैं। हमें छिलके वाली हरी मूंग दाल लेनी है। इसके लिए मैंने 50 ग्राम हरी मूंग दाल ली थी, उसे 5 से 6 घंटे के लिए भिगाया था। छान के इसे डाल देंगे इस बोल के अंदर। 6 हरे प्याज और 1 गड्डी पालक अच्छे से धो के उसे चॉप कर लेना है। बड़े-बड़े पीसेस में रखना है, बहुत ज़्यादा फाइन चॉप नहीं करना है। हरा प्याज अगर नहीं होगा तो उसकी जगह पर आप रेगुलर वाले 2 बड़े प्याज कट करके डाल सकते हो। अब 1.5 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच जीरा और 2 चम्मच धनिया इसके अंदर डालने हैं हमें। ये सब चीज़ें हमें साबुत डालनी है। खाते वक्त ये सब चीज़ें हमें बाइट में लगनी चाहिए और उससे टेस्टी लगता है वड़ा। आधी गड्डी मोटा कटा हुआ सांबार मतलब हरा धनिया इसके अंदर डालना है। अब 20 से 25 लहसुन की पंखुड़ियाँ, 1 इंच अदरक और 5 हरी मिर्च मिक्सर में से दरदरा पीस लेना है। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है इसे। इसे भी डाल देते हैं वड़े के मिक्सचर के अंदर। इसके लिए जो मिर्ची लेंगे वो तीखी वाली होनी चाहिए। अब डालेंगे 1 चम्मच नमक और 1 कप बेसन। थोड़ा सा Hing डाल देंगे और हाथ से इसे मिक्स करना स्टार्ट करेंगे। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे 1 चम्मच और थोड़ा इसमें बेसन कम है तो आधा कप और बेसन इसके अंदर डाल देंगे। इसके अंदर अलग से पानी नहीं डालना है हमें, इसके अंदर ऑलरेडी मॉइस्चर है तो उतना सफिशिएंट हो जाता है। पालक है, प्याज है, इन सब में मॉइस्चर ऑलरेडी होता ही है। ये मिक्सचर रेडी हो चुका है, लेकिन वड़ा फ्राई करने से पहले इसके साथ जो स्पेशल वाली Pudina Chutney देते हैं वो रेसिपी दिखाता हूँ आपको। मिक्सर के जार के अंदर डालेंगे 20 से 25 पुदीना के पत्ते, आधी गड्डी हरा धनिया और आधी गड्डी पालक। इसे अच्छे से धो के लिया है हमने। इसे थोड़ा मैं पीस लेता हूँ पहले, ताकि बाकी चीज़ें डालने के लिए थोड़ी जगह मिले हमें। ये देखिए, इसके अंदर मैंने पानी वगैरह नहीं डाला है, ऐसे इसे थोड़ा पीस लिया है। इसके अंदर डालेंगे 4 हरे प्याज जो मैंने कट करके लिए थे और 6 तीखी वाली हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा, 1 चम्मच शक्कर और आधा चम्मच नमक इसके अंदर डालना है। आधे नींबू का रस इसके अंदर अच्छे से निचोड़ के डालना है। ये देखिए, बस थोड़ा सा ठंडा पानी या बर्फ़ डाल के आप इसे अच्छे से पीस लीजिए। इसे आप बस एक बार बना के देखिए। वैसे तो Pudina Chutney बहुत सी खाई होगी आपने, लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ इसे चखने के बाद इसकी टेस्ट आपको हमेशा याद रहेगी। हाथ गीले करके वड़े के जो बॉल्स है वो बनाने हैं इस तरह से। ये देखिए, विदर्भ में जो वड़े बनते हैं वो बड़े साइज़ के बनते हैं। आप चाहे तो इसे छोटे भी बना सकते हैं।
ये देखिए, इस मिक्सचर से हमारे 10 वड़े बन जाएंगे। इसे बनाने का थोड़ा तरीका अलग होता है। देखिए, मीडियम हॉट ऑयल में हमें इसे फ्राई कर लेना है सबसे पहले। जैसे बाकी जगह पर दाल वड़ा बनता है तो पहले हम लोग फ्लैट कर लेते हैं और फिर फ्राई करते हैं, तो उस तरीके से यहाँ पर वड़े नहीं बनते। इसे पहले हाफ डन किया जाता है इसी तरह से। इस तरीके से आप देखेंगे आपके वड़े और भी ज़्यादा क्रिस्पी बन जाते हैं। इसे 2 से 3 मिनट के लिए हाफ डन किया है हमने पहले। बस इसे थोड़ा सा ठंडा करना है और हाथ में इस तरह से प्रेस करके इसे वापस फ्राई करना है। फ्राई करते वक्त तेल गर्म होना चाहिए। ये देखिए, इस तरह से प्रेस करके डाल देंगे तेल के अंदर। थोड़ा ध्यान देना, तेल गर्म होना चाहिए। अगर तेल ठंडा होगा तो वड़े ऑयली बन सकते हैं। बस इसे 1.5 से 2 मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। बिल्कुल करारे क्रिस्पी बनते ही है। बस इसे निकाल के गर्मा गर्म खाना स्टार्ट करना है। इसे खाने का असली तरीका है हाथों से इसे तोड़कर ऊपर से तेज तर्री और थोड़ी कढ़ी डाल के खाए इसे, या हमारी Pudina Chutney के साथ। तर्री और कढ़ी की रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की थी aloo bonda का जो रेसिपी वीडियो है उसके अंदर, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूँ। अकोला में हमारा जो कॉलेज था आर एल टी कॉलेज, उस रोड पर कॉर्नर में एक छोटा सा रेस्टोरेंट था मधु। वहाँ पर सारे दोस्त मिलकर जाते थे और बैठकर इसे खाते थे। आज तो नॉस्टैल्जिया हो रहा है। आपने भी ये वड़ा कहीं ना कहीं खाया होगा ना, तो ज़रूर आपका एक्सपीरियंस मुझे कमेंट करके शेयर कीजिए। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और Dev's Kitchen को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो वो भी कीजिए।